हेलो दोस्तों, वेलकम बैक एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इस लीग के बारे में। इस लीग का नाम है international league t20 2023। ये पहली बार स्टार्ट हो रही है। इसे आप कह सकते हैं कि मिनी आईपीएल, दूसरा आईपीएल कह सकते हैं, क्योंकि इसमें इंडियन तर्ज पर ही नाम रखे गए हैं टीमों के और इंडियन फ्रेंचाइजी भी इसमें पार्टनरशिप में है। ये जो सीरीज़ है ये यूएई में होगी, दुबई में, ठीक है, और तीन वेन्यू पर ये सीरीज होगी। तो सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले, ज़्यादा बातें करने से पहले हम आपको बता दें, हमारा व्हाट्सअप नंबर चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे आपके सामने है। स्क्रीनशॉट ले लो, नोट कर लो। टेलीग्राम का लिंक आपको व्हाट्सअप ज्वाइन कर लेना, व्हाट्सअप पर मिल जाएगा, या फिर टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ भी ज्वाइन कर सकते हैं। किसी भाई को ज्वाइन करने में दिक्कत हो रही है, डायरेक्टली आप हमें मैसेज कर देना, हम टेलीग्राम का लिंक व्हाट्सअप पर भी शेयर कर देंगे। तो ये जो मैच होंगे, सबसे पहले request है कि वीडियो को पूरा देखें, ठीक है ना, समझ में आएगी। और ये सीरीज आपके लिए बहुत फ़ायदे का सौदा होने वाली है, इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप करके निकाल के मत देखना कि भाई तो कुछ भी बकते रहते हैं, नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। टोटल जो टीम है इसमें छः टीम हिस्सा ले रही हैं। टोटल जो मैच होंगे वो थर्टी फोर होंगे। वेन्यू तीन रहेंगे, सिर्फ तीन ग्राउंड में मैच होगा। आपको पता होगा आईपीएल भी हुआ था यूएई में, दुबई, शारजहाँ और यही शेख जायद, यही तीन ग्राउंड में मैच होंगे। ये जो सीरीज चलेगी तेरह जनवरी से स्टार्ट हो जाएगी, तेरह जनवरी 2023 से, और ये बारह फरवरी 2023 तक चलेगी, यानी कि एक महीने की ये सीरीज है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले टीम के नाम जान लीजिए। लीग का नाम है international league t20 2023, यानी तेईस चल रहा है, और छः टीम है इसमें जो हिस्सा लेंगी। पहला है दुबई कैपिटल्स, आपको नाम से ही दिख रहा होगा कैपिटल्स, जैसे आपका DELHI CAPITALS होता था। पहली है दुबई कैपिटल्स, दूसरी है अबू धाबी नाइट राइडर्स, ठीक है, सुनने में आया है शाहरुख खान भी इसमें पार्टनरशिप में है। थर्ड है एम आई एमिरेट्स, फोर्थ है शारजाह वॉरियर्स, पांचवी है यानी फिफ्थ नंबर पर गल्फ जेंट्स, नंबर छः पर है डिजर्ट्स वाइपर्स। ये छः टीमें हैं। अब एक बार देख लेते हैं कि वेन्यू के बारे में कि वेन्यू क्या कहता है। सबसे पहले देख लीजिए तीन वेन्यू में मैच होंगे। पहला है Dubai international cricket stadium Dubai, दूसरा है Sheikh Zayed stadium Abu Dhabi, third है शारजाह क्रिकेट स्टेडियम शारजाह में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पहले वेन्यू की, दुबई international cricket stadium की, किस तरीके से बिहेव करता है ये। तो सबसे पहले जान लीजिए कि अभी तक डोमेस्टिक में एक सौ छह मैच खेले गए हैं। यहाँ पर बयालीस जीती है पहले बैटिंग करने वाली, तिरसठ यानी सिक्सटी थ्री मैच जीती है बाद में बैटिंग करने वाली, यानी कह सकते हैं थोड़ा सा फेवर करता है ये ग्राउंड सेकंड बैट को। वहीं बात करें एवरेज स्कोर की तो एक सौ पचपन रन का एवरेज स्कोर है। एवरेज का मतलब ये होता है कि एवरेज, यानी कि यहाँ पर एक सौ पैंसठ सत्तर रन स्कोर जो होगा बहुत अच्छा स्कोर माना जाएगा, ठीक है ना। और दुबई का ग्राउंड बड़ा है।
अब बात करते हैं PITCH REPORT की भी पिच किस तरीके से बिहेव करेगा, कैसे क्या। तो PITCH REPORT के बारे में जान लीजिए कि ये जो स्टेडियम है यहाँ पर बैलेंस सरफेस रहेगा, where good competition between the bat and ball is generally seen. यहाँ पर जो अमूमन देखा गया है वहाँ बॉल अच्छे से मतलब बैट पर आती है और अगर अच्छी स्विंग हो रही है तो विकेट लेकर भी जाएगी, यानी कि बहुत अच्छा मतलब फाइट देखने को मिलेगी बैट और बॉल के बीच में। ये नहीं है कि एक चीज़ को ही मतलब फेवर कर रहा है। यहाँ पर बॉलर, फास्ट बॉलर को थोड़ी मदद मिलती है और जैसे मिडिल ओवर हो जाते हैं, जैसे मान लीजिए बारह तेरह ओवर चल रहे हैं, चौदह, तो उस फेस में मतलब आफ्टर एट ओवर्स वहाँ पर ये स्पिनर को भी थोड़ा बहुत मदद करती है। Anything around से one sixty one seventy would be a good total at the Dubai international cricket stadium, यानी कि एक सौ साठ और सत्तर के बीच का जो स्कोर रहेगा एक सौ पैंसठ अड़सठ, ये स्कोर मतलब एक अच्छा स्कोर माना जाएगा इस वेन्यू पर। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आप समझ रहे हो अभी कि PITCH REPORT वेन्यू किस तरीके से बिहेव करता है। अब बात करते हैं दूसरे ग्राउंड की। दूसरा ग्राउंड है शेख जायद स्टेडियम अबू धाबी। यहाँ पर अभी तक जो मैच खेले गए हैं टोटल इकसठ मैच खेले गए हैं टी ट्वेंटी डोमेस्टिक, और जिसमें ट्वेंटी नाइन फर्स्ट बैट ने जीते हैं, थर्टी टू सेकंड बैट ने जीते हैं, यानी कह सकते हैं कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का आंकड़ा रहता है। अब बात करें यहाँ की वेन्यू की कि एवरेज स्कोर कितना रहता है। यहाँ का जो एवरेज स्कोर है वो वन सिक्सटी टू रहता है। अब आप समझ रहे होगे जब एक सौ बासठ रन एवरेज स्कोर है तो यहाँ पर आपको एक सौ अस्सी, पिचासी, नब्बे वाले स्कोर भी देखने को मिलेंगे। तो सीधी सी बात है, जब इतना स्कोर बन रहा है तो यहाँ का ग्राउंड बैटिंग को बहुत सपोर्ट करता है, यानी फ्लैट विकेट है, अच्छे से बॉल आएगी यहाँ पर बल्ले पर, आपको बाउंड्री चौके छक्के देखने को मिलेंगे, तो बहुत मज़ा आएगा आपको इस ग्राउंड पर। बड़े-बड़े स्कोर चेस होते हुए भी दिखेंगे यहाँ पर। अब बात करते हैं तीसरे ग्राउंड की। तीसरा जो ग्राउंड है हमारा शारजाह क्रिकेट स्टेडियम शारजाह, इसके बारे में आप जानते होंगे, आईपीएल में भी काफ़ी मैच कराए थे। लो स्कोरिंग रहता है, लेकिन ये ग्राउंड छोटा है, ठीक है ना, लेकिन मैच यहाँ पर लो स्कोरिंग होते हैं मोस्टली। तो यहाँ का जो एवरेज स्कोर रहता है वो एक सौ पचपन रहता है। अब जो सोच, खुद सोचो आप कि बाउंड्री छोटी है फिर भी एवरेज स्कोर एक सौ पचपन है, यानी कि एक सौ पैंसठ, सत्तर पर भी, एक सौ अड़सठ पर भी स्कोर डिफेंड हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ का स्लो सरफेस है, ठीक है। अब बात करें टोटल मैचों की, टोटल डोमेस्टिक सिक्सटी सिक्स यानी कि छियासठ मैच खेले गए हैं, बाईस जीते हैं फर्स्ट बैट ने, सेकंड बैट ने जी-, जीता है फोर्टी थ्री यानी तैंतालीस मैच, यानी दुगुना आंकड़ा है सेकंड बैट का। अब वो फायदा ही मिलता है सेकंड बैट को, जब उसे पता चल जाता है कि एक सौ पचास, पचपन रन, साठ रन बने हैं, वो चेस कर लेती है आराम से। तो चेस वाली टीम को कह सकते हैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। अब बात करें बाउंड्री की, यहाँ की बाउंड्री काफ़ी छोटी है। जब छोटी बाउंड्री होती है तो कोई भी टीम टॉस जीतकर पहले बॉलिंग करना पसंद करती है कि अच्छी गेंदबाजी करके हम कम से कम स्कोर पर रोकेंगे और लास्ट में चेस कर लेंगे। शुरुआती ओवर्स की बात करें तो तेज गेंदबाजों को मदद मिलती है, स्विंग भी होती है, सारी चीज़ें बहुत अच्छी मतलब गेंदबाजी रहती है। लेकिन गेंदबाजी की लय थोड़ी सी बिगड़ी, गलत गेंदबाजी आप करोगे तो छोटी बाउंड्री है, कहीं भी छक्का चौके चले जाते हैं।
तो कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर टॉस जीतकर कोई भी टीम पहले बॉलिंग चुनना पसंद करेगी। अब बात करते हैं टीम स्क्वाड के बारे में, जो टोटल छः टीम है उनके बारे में जान लीजिए। शारजाह वॉरियर्स की बात करें तो इस टीम के कप्तान हैं मोइन अली, इवन लुइस हैं, क्रिस वोक्स हैं, रहमानुल्लाह गुरबाज हैं, टॉम कैडमोर हैं, डैनी ब्रिंग्स हैं, बिलाल खान हैं, डेविड मलान हैं, मोहम्मद नबी, नूर अहमद, नवीनुल हक, ये सब अफरी अफगानिस्तान के हैं। Chris Benjamin, Mark Dale, J J Smits. देखो टीम बहुत अच्छी है सारी, बड़े बड़े नाम हैं, पैसा लगाया गया, अच्छा इन्वेस्ट हुआ है, इसलिए मैं आपको पूरे प्लेयर्स के नाम बता रहा हूँ। तो अच्छी टीम है शारजाह की। अब दूसरी टीम की बात करते हैं तो डिजर्ट्स वाइपर्स टीम है, वहिंदू हसरंगा हैं, अलेक्स हेल्स हैं, टॉम करन हैं, साकिब महमूद हैं, बेन डुकेट हैं, सेल्डन कॉटरल हैं वेस्ट इंडीज़ के, आजम खान हैं पाकिस्तान के, सैम बिलिंग्स हैं, कोलिन मुनरो हैं, संदीप लमीछन्ने हैं, सरफिन रदरफोर्ड हैं, बैनी होवेल हैं, रोबेन हैं। मतलब ये भी एक अच्छी टीम है, ऑलराउंडर अच्छे हैं इस टीम में, बॉलिंग अच्छी है, बैटिंग भी अच्छी है। अब वहीं चलते हैं हम एम आई एमिरेट्स की तरफ। तो किरण पोलार्ड है इसमें, निकोलस पूरन हैं, एंड्रे फ्लेचर हैं, यानी ये तीनों वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर हैं, ताबड़तोड़ बल्लेबाज हैं। समित पटेल हैं जो कि टी ट्वेंटी में अच्छा खेलते हैं, अच्छी बॉलिंग करते हैं। जॉर्डन थॉमसन हैं, जाहिर खान हैं, अब ये इंडिया वाले जाहिर खान नहीं है, ठीक है। ब्रैडली व्हील हैं, ड्वेन ब्रावो हैं, ट्रेंट बोल्ट हैं, ब्रान ताहिर हैं, बॉलिंग आपको दिख रही होगी अच्छी है। बिल स्मिथ हैं, नजीबुल्ला जार्डन हैं, फजउल्ला फारूकी हैं, वेस्ट डी लीडे हैं, ठीक है। तो ये टीम है, अच्छी टीम है एम आई की, मज़ेदार टीम है। और इसमें क्या है, इसमें दो प्लेयर्स खेलेंगे यूएई के, नौ प्लेयर जो खेलेंगे बाहर के खेलेंगे, इसमें इंडिया का भी हो सकता है, न्यूजीलैंड का भी, पाकिस्तान का भी, अफ्रीका, इंग्लैंड, कहीं का भी हो सकता है। अब अगली तरफ चलते हैं, अगली टीम की तरफ। यह है हमारी गल्फ जायंट्स। इसमें सिमरन हेटमेयर हैं, क्रिस लिन हैं, टॉम बेंटन हैं, डेविड विजे हैं, जेमी ओवरटन हैं, रिचर्ड ग्लीसन हैं, रेहान अहमद हैं, क्रिस जॉर्डन हैं, जेम्स विंस हैं, डोमिनिक ड्रैक्स हैं, लियाम डॉसन हैं, काइस अहमद हैं, ओली पोप हैं। ये टेस्ट के बहुत अच्छे हैं लेकिन वनडे में भी ये खेल सकते हैं। बैन मैटसन है। तो वो टीम अच्छी है ये भी, ठीक है ना, एक एवरेज टीम कह सकते हैं ऐसे। अगली टीम की तरफ चलें तो अगली टीम है हमारी दुबई कैपिटल। दुबई कैपिटल में रोवमैन पॉवेल हैं, डेलन लॉरेंस हैं, भानुका राजपक्षे हैं, निरोशन डिकवेला हैं, धनु सनाका हैं, इसरू उड़ाना है, ये सब श्रीलंका के हैं। दुष्मंत चमीरा हैं, श्रीलंका के हैं। ब्लेसिंग मुजरवानी बहुत अच्छे गेंदबाज हैं जिम्बाब्वे के। हजरतुल्लाह जजई हैं अफगानिस्तान के, सभी जानते हैं, बहुत तेज़ खेलते हैं। जॉर्ज मुंशी हैं स्कॉटलैंड के, तेज़ बल्लेबाज हैं। रोवमैन पॉवेल हैं श्रीलंका के, ठीक है। सिकंदर रजा हैं जिम्बाब्वे के। फेविन एलन हैं वेस्ट इंडीज़ के। मुजीबुर रहमान अफगानिस्तान, फ्रेड क्लासन। तो बहुत अच्छी टीम है दुबई की, सब ताबड़तोड़ हैं, टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट हैं, तो मज़ा आएगा इस टीम के मैच देखने में भी।
आगे चलते हैं Abu Dhabi Knight Riders. Sunil Narine हैं, अकील हुसैन हैं, केनार लुइस हैं, ये सब वेस्ट इंडीज के हैं। जॉनी बेयरस्टो हैं, लहिरू कुमारा हैं, सिगु प्रसन्ना हैं, अली खान हैं यूएसए के। आंद्रे रसेल हैं, रेमन रेफर हैं, रवि रामपॉल हैं, ये तीनों ही वेस्ट इंडीज के हैं। पॉल स्ट्रिंग हैं आयरलैंड के, चरित असलंका हैं, तेज खेलते हैं, आपने देखा होगा अभी ये इंडिया के खिलाफ भी खेले थे टी ट्वेंटी में। कॉलिन इंग्राम हैं, पुराने बल्लेबाज हैं, और ब्रेंडन ग्लोवर हैं नीदरलैंड के। तो टीम अच्छी है, बड़े नाम है इसमें भी, और जहाँ आपको पता है पाँच छः प्लेयर वेस्ट इंडीज के हों तो भाई वो तो मतलब एक ज़बरदस्त टीम हो जाती है। इसके साथ साथ यहाँ पर आपको एंड्रे रसेल मिलेंगे, जॉनी बेयरस्टो मिलेंगे, बहुत अच्छी टीम है ये भी। पॉल स्ट्रिंग मिलेंगे, तो ताबड़तोड़ टीम है। तो बहुत अच्छी टीमें रही हैं। जो ये छः की छः टीमें, पहला वेन्यू हो रहा है, पहला सीजन हो रहा है, देखेंगे हम किस तरीके से मैच होंगे। लेकिन ये दूसरा आईपीएल होने वाला है, समझ लीजिए आप। दूसरे आईपीएल से मतलब ये है कि यहाँ पर आपको बहुत अच्छे वाले मैच मिलेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं international league T twenty analyst की, जो मैंने एनालिस्ट किया है कि पंटर टीम कौन सी हो सकती है, बुकी टीम कौन सी हो सकती है। तो पंटर टीम तीन टीम है, एम आई एमिरेट्स मैंने डाली है, बताई थी पहले, बहुत अच्छी टीम है। अबू धाबी नाइट राइडर्स ये भी डाली है, और डिजर्ट्स वाइपर्स ये भी डाली है। तो तीनों टीमें पंटर टीम कहलाएंगी, इसमें पंटर को सपोर्ट करेंगी। अगर पंटर इन्हें पकड़ के खेलता है, चलता है, तो पंटर की बल्ले बल्ले हो सकती है, ठीक है। दूसरी तरफ नजर डालें बुकी टीम, बुकी टीम कौन सी है जो बुकी को फेवर करेंगी, ये चोरी करेंगी मैच में। ये है Dubai Capitals, Sharjah Warriors, Gulf Giants. तो इन पर थोड़ा नज़र रखना है आपको, थोड़ा संभल के इनके साथ डील करनी है आपको, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया है कि कौन सी टीम पंटर टीम है। पंटर टीम वो होती है जो पंटर को सपोर्ट करती है, पंटर के फेवर में रहती है, पंटर इनके साथ खेलता है तो पंटर बेनिफिट में रहता है। बुकी टीम वो होती है कि जो मोस्टली मैच में बुकी को सपोर्ट करेगी, ठीक है ना। एक दो मैच में आपको दे जाएगी कुछ अच्छा, लेकिन दो चार मैच में ले जाएगी अच्छा, तो वो बुकी टीम होती है। तो इन तीनों टीमों पर नज़र रखनी है आपको, पंटर टीम पर भी, बुकी टीम पर भी, और अपने दिमाग से डिसीजन लेके अच्छे तरीके से काम करना है। बाकी कोई दिक्कत आए तो टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है मैंने, वहाँ जाकर ज्वाइन कर लेना। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है दोस्तों तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अब आपको रोज़ वीडियो मिलेंगी इस सीरीज के बारे में। चैनल सब्सक्राइब रहेगा, बेल आइकन ऑन कर लोगे, क्लिक कर लोगे तो नोटिफिकेशन भी मिलते रहेंगे वीडियो के, तो काफ़ी आपकी मतलब उसमें हेल्प हो जाएगी। विनिंग टीम आपको टेलीग्राम व्हाट्सअप पे मिलती है, टेलीग्राम का लिंक पहले ही बता चुका हूँ मैं कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है मैंने। व्हाट्सअप नंबर एक बार फिर से आपकी स्क्रीन पर है, चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे। तो जाइए टेलीग्राम ज्वाइन करिए। ज्वाइन करने में दिक्कत हो रही है तो व्हाट्सअप पर मैसेज कर देना, मैं आपको व्हाट्सअप पर भी टेलीग्राम का लिंक शेयर कर दूंगा, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।